हाय गाइस, आखिर इंतज़ार की घड़ी आज कंप्लीट होती है। आज आपका मेरिट लिस्ट का जो Allotment letter है, किस कॉलेज में आपको सीट मिल रहा है, गवर्नमेंट का है, प्राइवेट का है, जो भी है, आज आपको पूरा पूरा पता चल जाएगा। Polytechnic के लिए यहाँ सभी कोर्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे पूरा डिटेल दिया हुआ है। मैं आपको बता देता हूँ आज क्या क्या होने वाला है। आज सात अक्टूबर है, दो बजे आपके आईडी में क्या होगा, Allotment letter आ जाएगा। उसके बाद ढाई बजे से जस्ट आधे घंटे के बाद आपका एडमिशन चालू होगा, जो कि तेरह अक्टूबर शाम पाँच बजे तक चलेगा। मतलब इस बीच आपको एडमिशन ले ही लेना है। वहीं बात करें अगर हम Lateral Entry का, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Lateral Entry का भी यहाँ पे जितने Polytechnic संस्थाओं में जो सेकेंड ईयर में जो प्रवेश होता है, डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन होता है, ठीक है। इनको फर्स्ट ईयर का बस पेपर पास करना होता है, सेकेंड ईयर में डायरेक्ट एडमिशन होता है। तो यहाँ पे भी इनका दो बजे तक यहाँ पे आ जाएगा और जस्ट आधे घंटे बाद इनका एडमिशन चालू और तेरह अक्टूबर शाम पाँच बजे तक ये चलेगा। तो इस बीच Polytechnic वालों को भी, Lateral Entry वालों को भी, ठीक है, और जितने भी यहाँ पे डिप्लोमा के कोर्सेस हैं, इन सभी के लिए आपका जो सीट का जो आपका एडमिशन लेने का डेट है वो आज ढाई बजे से तेरह अक्टूबर तक होगा। तो आपको Allotment letter कब मिलेगा? आज दोपहर दो बजे मिलेगा। तो आइए मैं आपको बता देता हूँ आपको कैसे अपने फ़ोन से डाउनलोड करना है Allotment letter की पीडीएफ को। सिंपली आपको अपने Allotment letter को डाउनलोड करने के लिए CGDTEcounselling 2020 आपको सर्च करना है। तो हम यहाँ पे इसको सर्च करते हैं। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा CGDTE, इसी को आपको क्लिक करना है, कोई और अदर लिंक को क्लिक नहीं करिएगा। तो आइए हम इसको क्लिक करते हैं। पेज हमारा ये ओपन हो गया। अगर आप फ़ोन से ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे थ्री डॉट बना हुआ है, इसको आप क्या करेंगे, डेस्कटॉप मोड पर कन्वर्ट कर लेंगे अपने फ़ोन को। यहाँ पे डेस्कटॉप साइट लिखा, आप यहाँ से कन्वर्ट करेंगे। अब आपको थोड़ा सा नीचे आना है, आप यहाँ पे अब आप आएंगे, देखिए जहाँ पे ऑनलाइन काउंसलिंग 2020-21 लिखा है, इसी लिंक को आपको क्लिक करना है। तो हम इसको क्लिक करते हैं, पेज आपका लोड लेगा। फिर से आपको नीचे आना है और ये लिंक फिर से दिया हुआ है, इसको एक बार आपको और क्लिक करना है। तो ये हम फिर से क्लिक किए, यहाँ पे आपको ओके करना होगा। यहाँ पे आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आप इसको पढ़ने के बाद भी ओके करेंगे। अब यहाँ पे जो आपका है लॉगिन का पेज है वो आपका ओपन हो गया है, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर आपका डिप्लोमा आर्किटेक्चरर है तो आपको यहाँ पे लॉगिन करके क्लिक करना है, ठीक है। अगर आपका डिप्लोमा कॉस्ट्यूम डिज़ाइन है, ठीक है, चौथा नंबर पॉइंट, तो आपको यहाँ पे आके क्लिक करना है। और अगर आपका डिप्लोमा Polytechnic वाला PPT वाला है, ठीक है, मेन डिप्लोमा है, तो आपको यहाँ पे आके क्लिक करना है। और अगर आपका diploma in modern office management है यानी मॉम है, तो आपको यहाँ पे आके क्लिक करना है। या फिर आपका डिप्लोमा में Lateral Entry है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे आके क्लिक करना है जो ग्रीन पोर्शन पे है।
तो आपका जो भी स्ट्रीम होगा, जो भी आपका कोर्स रिलेटेड होगा, आप उसी लिंक को क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे छठवां नंबर वाले पॉइंट को क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से आपका पेज ओपन होगा। आपको थोड़ा नीचे आना है, लॉगिन पैनल यहाँ पे लिखा है, फिर आपको और नीचे आना है, यहाँ पे आपका पूरा डेटा है। आप यहाँ पे चाहें तो देख सकते हैं, आगे का पूरा शेड्यूल आपको यहाँ पे दिया है। फिर आपको और नीचे आना है और यहाँ पे जो लिखा है एप्लीकेशन लॉगिन, इसी को आपको क्लिक करना है। तो हम इसको क्लिक करते हैं। अब ये पेज आपका लॉगिन का कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, फिर आपका जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ देना है, फिर ये जो कैप्चा है यहाँ पे आपको मेंशन करना है और उसके बाद आपको लॉगिन करना है। तो ये हम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा फुल कर दिए हैं। अब यहाँ पे हम लॉगिन को क्लिक करेंगे। जैसे आप लॉगिन को क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका पूरा मेन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे आना है। देखिए यहीं पे आपको मिलना है, यहाँ पे अभी आपको नहीं दिखेगा, लेकिन आपका जो Allotment letter आना है यहीं पे आना है। यहाँ पे आप देखिए फिलअप मॉडिफाई चॉइस आपको दिया है, पेमेंट डिटेल आपको दिया है, प्रिंट एप्लीकेशन आपको दिया है। तो यहीं पे आपका Allotment letter भी आपको देगा। मैं आपको यूज़र गाइड में दिखा देता हूँ कि आपको किस तरह से यहाँ पे दिखेगा। अभी आपके आईडी में शो नहीं हो रहा है, जैसे आपका दो बजेगा वैसे ही आपका शो होना चालू हो जाएगा। तो जब आप अपने आईडी को ओपन कर लेंगे तो यहाँ पे आपका व्यू Allotment letter है, ठीक है, आवंटन पत्र देखें ये जो लिखा हुआ है, यहीं पे आपको क्या करना है, पीडीएफ को डाउनलोड करना है। इसके साथ साथ आपके मोबाइल में भी आपको मैसेज आएगा कि आपका किस कॉलेज में सिलेक्शन हो गया है या आपको कहाँ अलॉटमेंट हुआ है, वो आपको आपके फ़ोन पे भी बता दिया जाएगा। तो आप यहाँ से क्या करेंगे, पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे और वही पीडीएफ को लेकर के आपको क्या करना है, एडमिशन में जाना है। वो आपका मेन Allotment letter है, कागज़ है, उसके बिना आपका एडमिशन नहीं होगा। तो आप उसको फ़ोन पे सेव कर लीजिएगा।
वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।